मुद्दा है जो बेंकिंग फ्राड होते हैं जो किसी भी प्रकार से आपके खाते से पैसा निकाल लिया जाता है ट्रांजेक्शन करवा लिया जाते हैं कुछ लालच दे कर उस प्रकार की इस्तिती में क्या करें उसके लिए एक बड़ी अच्छी तातकालिक विवस्ता है जो बहुत कम लोगों को भी मालूम है इसमें MHA ने एक नंबर जारी किया है ये नंबर में आपको कई बार दो या तीन बार रिपीट करूँगा 155-260 ये नंबर है 155-260 फोन नंबर है एक सो पचपन-260 ये नंबर को नोट डाउन करके रखिए कभी भी किसी भी कारणवश अगर कोई फ्राड होता है आपके साथ तो ततकाल इस नंबर पर फोन लगाए उस रेइस्टर नंबर से जो रेइस्टर नंबर या जो भी आपका फोन नंबर है जो बेंकिंग के ट्रांजेक्शन के लिए किसी प्रकार के बेंकिंग ट्रांजेक्शन के लिए रेइस्टर नंबर से आप ये 155-260 नंबर पर फोन लगाई है आप वह फोन का बताएंगे तो आप से कुछ जैनकरिया ली जाएंगी जैसे आपका नाम, आपका फोन नंबर, बेंक खाता, कार्ड नंबर, वालेट जिसमें पैसे गए हैं, वालेट जिसमें पैसे कटे हैं, जिसमें गया है आदी आदी, वो जैनकरिया आप बता सकते हैं, पिन वगेरा आप बिलकुल मत बताइए, क्योंकि इस तरह के नंबर का कोई दूसरा जहां सा देके आप से पिन वगएरा भी पूछ सकता है तो एक तो यह नंबर आप विशेश रूप से ध्यान रखिए जब आप यह बता देंगे तो यह विवस्ता इस प्रकार से की गई है MHA द्वारा जिसमें साइबर रास्ती साइबर क्राइम ब्यूरो है वो और ज सभी बैंकिंग संस्थानों को चला जाता है बैंकिंग एजेंसी को चला जाता है क्योंकि जब फ्राड होता है एक बैंक से दूसरे बैंक के में ट्रांजेक्शन होने में थोड़ा टाइम लगता है यह बैंक अपनी फार्मलेटी करता है फिर वो दूसरे को ट्रांसफर करता है तब जाके तो वो डियूरेशन का जो समय उसमें अगर इनके पास मेसेज पहुच गया तो आपका पैसा उस पूरे रूट में कहीं भी रुख जाएगा अगर मालीजे एक बैंक से चल दिया है दूसरे बैंक तक जाने के लिए तो उस रूट पर रोग दिया जाएगा आपका पैसा आपको वापस आ जाएगा मैं आपकी जानकरी में रखना चाहूँगा कि इस नंबर के आने से करोड़ो रूपए वापस कराए गए हैं एमेचे द्वारा और साइबर पुलिस द्वारा करोड़ों रुपे वापस हुए हैं लोगों को ये मालूम नहीं है 155-260 ये कैसा नंबर है इसमें आप इसको जरूर रखिए 24 विदिन 24 आवर्स अगर आप बताएंगे तो 100% आपका पैसा वापस आने की इसमें पॉर्टल पर आप अपनी एप्लिकेशन अपनी शिकाहत दर्ज कर दें वो पॉर्टल एक्टिव होके सारी सारी सर्च करता है सारा सब कुछ निकालता है और उसके बाद में आपके पैसे वापस कराने की प्रक्रिय होती है या फिर उन्हों को आइडिंटिफाई कर लिये ज आजने बाता है